यदि बेलपत्री का पेड़ आपके यहां है और मान लोग कई लोग बेलपत्री गमले में लगाते हैं या च्छत के उपर लगा देते हैं बेलपत्री का ब्रक्ष जो होना चाहिए वो घर के ठीक पीछे के पाद़ या बेलपत्री का ब्रक्ष अगर पीछे नहीं है तो आप अपने घर से जब बाहर निकलते हैं तो राइट हैंड की और बेलपत्री का ब्रक्ष होना चाहिए आप जब घर से प्रविश कर रहे हैं बाहर की और निकल वो सुख का अनुभाव करा यदि घर से निकलते समय बिलपत्री का पेड लेफ्ट में अगर आता है आप जिस घर से निकल रहे हैं लेफ्ट में अगर बिलपत्री का पेड आता है तो आप एक रुपे कमाएंगे सबार पे खरचोगा पैसा अगर में दिखे गा नहीं आएगा जरूर साइगा वह वह पर के पीछ़े के चिस्से में और ऑसी जगा नहीं लगाना कि जहां पर पर पैल पत्र में गंदा पानी जाए या कोई गंदी वस्कोज के नीचे पाई तेतीस करोड देवी देवता बेल पत्री के पेड़ के नीचे सुमवार के दिन कोई रविवार के दिन कोई मंगलवार कोई गुरुवार बेल पेड़ी के नीची आकर 33 करोर देविड्योताओ तब करते हैं साजना करते हैं बेल पेड़का बड़ा प्रबाद एक बेल पेड़ी एती होती है जो कि शंकर पर अगर चड़ी हुई है तो बापी सुतार दर दो कर फिर शिव को चड़ा ज़ाए